दोस्तों नमस्कार। देखिए प्रतिशतता का चल रहा था ये टॉपिक, तो आज एक नए प्रकार के प्रश्न जो कि ज़्यादातर ये ऐसे प्रश्न परीक्षाओं में पूछे जाते हैं को हल करेंगे फॉर्मूले के आधार पे। सबसे पहले प्रश्न देख लीजिए। एक व्यक्ति अपनी मासिक आय का 20% बच्चों की शिक्षा पर खर्च करता है, शेष का 30% भोजन पर खर्च करता है तथा शेष का 40% अन्य मदों में खर्च करता है। इसके बाद मासिक बचत जो होती है उसकी 840 रुपए होती है, 840 रुपए बचता है। तो उस व्यक्ति की मासिक आय क्या होगी? देखिए इसमें दो चीजें पूछती है। क्या पूछता है? या तो अंत में जो बचता है वो पूछेगा, जब अंत में जो बचता है वो पूछेगा तो शुरुआती आय दी रहेगी। जैसे मासिक आय दी रहती तो यह पूछता कि कितना बचा, ठीक, इतना खर्च करने के बाद, इतना घटने के बाद। और यहां पर क्या किया है कि बचत दे दिया है, मासिक बचत दे दिया है, तो पूछेगा क्या, मासिक आय कितनी थी, ठीक है ना। तो इसी दो प्रकार के प्रश्न बनेंगे ऐसे सवालों में। तो आपको करना, देखिए यहां पर आय की बात की गई है, जनसंख्या पे बनते हैं प्रश्न ऐसे। आगे हम बताते हैं आपको, क्वेश्चंस और भी कराएंगे तो आपको पता चल जाएगा किस तरह के प्रश्न बन सकते हैं इसमें। तो या तो घटता हुआ बनेगा या तो बढ़ता हुआ बनेगा। तो देखिए मूल्य अर्थात आरंभिक मूल्य एक्स यूनिट मानेंगे, पहली बार खर्च आर परसेंट, आर वन परसेंट, दूसरी बार खर्च या दूसरी बार कमी क्या हुई आर टू परसेंट। तो कम होने पर जो अंतिम मूल्य होगा उसको यदि वाई माना जाए तो फार्मूला यह बैठेगा, वाई बराबर एक्स और जितनी कमी होगी पहली बार one minus R one by hundred, दूसरी बार कमी आर टू परसेंट हुई तो one minus R two by hundred. R one और are to क्या है, ये कमी प्रतिशत है, लगातार जो शेष का कमी हो रहा है वह है। इसी तरह यदि ये बढ़ता, बढ़ोतरी होती, यहीं पर आर वन परसेंट कमी है मूल्य में, आर टू परसेंट कमी है, तो अगर ये बढ़ता, कमी की जगह वृद्धि होती तो ये माइनस के स्थान पे बस प्लस हो जाएगा, बाकी फार्मूले में कोई अंतर नहीं आएगा। इस तरह से जितना दिया होगा, इधर अगर आर थ्री परसेंट भी होता तो one minus R three percent, R three by hundred, R four percent कमी होती तो one minus R four by hundred percent, hundred. तो इसी तरह यदि वृद्धि होगी तो y बराबर x और ये आर वन प्रतिशत वृद्धि हो रही है, आर टू प्रतिशत वृद्धि हो रही है, तो यहां पर प्लस हो जाएगा, one plus R one by hundred into one by one plus R two by hundred. इस तरह से अगर आर थ्री परसेंट भी बढ़ोतरी होती, वृद्धि होती तो one plus R three by hundred हो जाता है, ठीक है, वाइस वर्सा। तो आइए प्रश्नों को हल किया जाए। तो यहां पर क्या दिया है, Y के स्थान पे क्या है? 840। Y क्या है दोस्तों? अंतिम मूल्य, कम होने पर मूल्य। Y बराबर x और x में पहली बार कितनी कमी हुई? आर वन परसेंट की कमी हुई, फिर दूसरी बार कितनी कमी हुई? आर टू परसेंट की कमी हुई। तो इस ढंग से लिखते चले जाएँगे। तो यहाँ पे क्या हो रहा है? पहली बार क्या हो रहा है? मासिक आय का 20% बच्चों की शिक्षा पर खर्च होता है, अर्थात one minus twenty by hundred. शेष का थर्टी परसेंट भोजन पर खर्च हो रहा है, उसका इंटू क्या हो जाएगा? One minus thirty by hundred. फिर शेष का फोर्टी परसेंट अन्य मदों पे खर्च करता है, तो one minus forty by hundred. इतना खर्च करने पर कितना बचत हो रही है? आठ सौ चालीस रुपए। तो आइए सूत्र पर हम रख देंगे। तो 840 बराबर क्या हो जाएगा? ये आरंभिक मूल्य, हमको हमको उसकी आय निकालनी है। बाकी जो कमी हो रही है, सबसे पहले 20 प्रतिशत की, फिर 30 प्रतिशत की, फिर 40 प्रतिशत की। तो इस ढंग से इसको लिख लेंगे। इसको हल करेंगे दोस्तों। हल कैसे करेंगे? 20 से 5 को भाग देंगे, ये कितना आ जाएगा हल करने पर? चार बटे पाँच। इसको हल करेंगे तो सात बटे दस, और इसको हल करेंगे इसी तरीके से तीन बटे पाँच आ जाएगा। अब x आपको निकालना है तो इनका गुणा जो नीचे है 840 से हो जाएगा, और ये तीनों जो हैं इनका गुणा ये यहाँ पर बटे में हो जाएगा, जैसा कि यहाँ पर किया गया है। इसको हल कर लेंगे तो पच्चीस सौ रुपए यह उसकी मासिक आय आ जाएगी दोस्तों। ठीक है, आगे देखते हैं इसी तरह का एक प्रश्न। एक गाँव की जनसंख्या में 15% वार्षिक दर से क्या हो रही है? यहाँ पर वृद्धि हो रही है। वो कमी वाला प्रश्न किया था, ये वृद्धि वाला कर लेते हैं। तो एक गाँव की जनसंख्या में 15% वार्षिक दर से वृद्धि हो रही है। यदि वर्ष उन्नीस सौ छियानवे के अंत में इसकी जनसंख्या 4000 हो तो वर्ष उन्नीस सौ अट्ठानवे के अंत में जनसंख्या कितनी हो जाएगी? देखिए यहाँ पर 15% की वार्षिक दर से वृद्धि हो रही है, अर्थात दर कितनी है? 15%। बार बार 15% की वृद्धि हो रही है। कितने वर्षों का निकालना है आपको? उन्नीस सौ छियानवे से सत्तानवे के अंत में एक बार बढ़ेगा कितना? 15%, और फिर सत्तानवे से अट्ठानवे के अंत तक बढ़ेगा कितना? 15%। ठीक, तो जनसंख्या यहाँ पर क्या दिया है? जनसंख्या, शुरुआती जनसंख्या अर्थात उन्नीस सौ छियानवे में जो जनसंख्या थी वो दी हुई है, और हमको निकालना क्या है? अंत में जनसंख्या क्या है, अर्थात y हमको निकाल, जो हमने सूत्र बताया उसमें y अंत में जो बचता है वो हमको निकालना रहता है, और x क्या है? शुरुआती मूल्य होता है। तो शुरुआती दिया हुआ है 4000, अब सिंपली हम फॉर्मूले में रख देंगे। ये y निकालना है हमको उन्नीस सौ अट्ठानवे के अंत में, और उन्नीस सौ छियानवे की शुरुआत में चार हजार था। सत, अब छियानवे से सत्तानवे देखें, सत्तानवे के अंत में कितना बढ़ जाएगा, पंद्रह प्रतिशत, पंद्रह प्रतिशत की वृद्धि हर वर्ष हो रही है, तो वृद्धि पंद्रह प्रतिशत हो रही है, तो one plus fifteen by hundred, क्योंकि वृद्धि हो रही है तो प्लस होगा। इसी तरह फिर सत्तानवे से लेकर अट्ठानवे के अंत तक पंद्रह प्रतिशत की वृद्धि हो रही है, तो ये वन प्लस पंद्रह बटे सौ यहाँ भी हो जाएगा। ये हल कर लेंगे, ये कितना हो जाएगा तेईस बाई बीस, और यह भी तेईस बाई बीस हो जाएगा। तो इसको हल कर लेंगे दोस्तों, कितना आ जाएगा four hundred into twenty three by twenty, twenty three by twenty, इससे जो है चार सौ कट जाएगा, इसका इसका गुणा और दस का गुणा कर देंगे तो पाँच हजार दो सौ, पाँच हजार दो सौ नब्बे यह उत्तर आ जाएगा। ठीक है, तो आपको समझ में आ रहा होगा, मुझे उम्मीद है। सरल है, फार्मूले पे बस पुटअप करना है, सवाल को समझ के फार्मूले पर पुटअप करना है बस इसको। फार्मूला आपको बस ये फार्मूला जहन में रखना है। ये दोनों फार्मूले जो हैं, माइन देखिए घटने की कंडीशन में माइनस हो जाएगा, बढ़ने की कंडीशन में प्लस हो जाएगा, बाकी वैसा ही रहेगा। ठीक है, और ये y जो है अंतिम बचा, जब लास्ट में जो बचता है वो मूल्य है, और x क्या है शुरुआती मूल्य है। बस इन बातों का आपको ध्यान रखना है और कैलकुलेशन कर लेना है। एक और प्रश्न हल करते हैं। प्रवीण की आय प्रदीप की आय से 20% कम है और प्रदीप की आय पंकज की आय से 10% कम है। यदि पंकज की आय 180 रुपए हो तो प्रवीण की आय क्या होगी? इसमें यह फार्मूला कैसे लगेगा दोस्तों, देखिए आपको बताता हूं। ये अब देखिए प्रवीण की आय प्रदीप की आय से 20% कम हो रही है, ठीक, और प्रदीप की आय पंकज की आय से 10% कम हो रही है। तो यदि पंकज की आय 180 रुपए दी है तो 180 में 10% जब कम होगी तो वो किसकी आय हो जाएगी, प्रदीप की। और प्रदीप की आय में 20% कम होगा तो प्रवीण की आय हो जाएगा, जो कि हमको निकालना है। अर्थात यहाँ पे क्या हो जाएगा दोस्तों, शुरुआती मूल्य क्या हो जाएगा, पंकज की, पंकज की आय शुरुआती मूल्य हो जाएगा और प्रवीण की आय अंतिम मूल्य अर्थात वाई हो जाएगा। अब फॉर्मूले में हम पुटअप कर सकते हैं, प्रवीण की आय वाई के स्थान पे रहेगी, पंकज की आय एक्स के स्थान पे रहेगी, जो कि 180 रुपए दी हुई है। और फिर यहाँ पर दिया हुआ है पंकज की आय से 10% कम किसकी आय है, प्रदीप की आय है, और प्रदीप की आय से दस बीस प्रतिशत कम किसकी है, प्रवीण की आय है। तो यहाँ पर हम पुटअप कर देंगे इसको।
दस प्रतिशत कम और बीस प्रतिशत कम, तो एक सौ अस्सी into nine by ten and four by five, इसको हल कर लेंगे दोस्तों तो प्रवीण की आय one twenty nine point six आ जाएगी। तो इस तरह के क्वेश्चंस की फ्रेमिंग होती है। प्रतिशतता के इस प्रश्न, ये प्रश्न जो है यूपी पीसीएस में तो बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं, अन्य परीक्षाओं में तो खैर पूछे ही जाएँगे। तो उम्मीद है दोस्तों आज का भी यह फार्मूला, यह चैप्टर आपको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा हो तो लाइक करें, शेयर करें। बहुत बहुत धन्यवाद।